असुनी कुमार ने कल कहा भी कि इसमें तो कोई कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि वो कोट का फैसला है कॉंग्रेस के प्रभावी रूप से भारत में खरे होने की संबाबना को नास करना है कि ये ऐसे रननिती है जिसमें केवल विनास है चोकिदार चोड है चोकिदार चोड है का उन्होंने नारा लगाया आपने जान बुझकर मोधी सरनेम का उपाधी का प्रयोग किया मने अगर आपके वल नरेंदर मोधी, नीरो मोधी, अनी लंबानी, मेहुल चोकसी यह सब का नाम लेते तो आपको सजा नहीं मिलती, कोट ने भी कहा कोट ने कहा था कि आप इसमें शौडी बोलके छमा मांगके इससे अलग हो जाईए यह नहीं माने, नहीं बोलेंगे, लेकिन जुबान सुधरने के लिए तियार नहीं करें संसत से सदस्ता राहुल गांदी की चली तो गई, लेकिन रोड पर कांग्रेस आ गई है और सबसे बड़ी बात की कल मलेकार जुन खड़गे ने कहा कि जिसने सच की आवाज उठाई संसत में उसी के आवाज को दवा दिया गया, उसी के वज़े है कि आज लोकतंतर खत्रे में है आज इसी खास मुद्व पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजुद है वश्ट पतकार अवदेश कुमार जी, सर बहुत हो स्वागत है आपका ख़वर अंडिया पर लेकि राहुल गांदी की सरदिस्ता तो चली गए, लेकि कल हमने देखा कि उन्होंने ट्वीट करके लिखा कॉंगरेस ने ओम सांती लोकतंतर अब देखिया ऐसा है कि ओम शांती का अर्थ और लोकतंतर का अर्थ राहुल जी और बाकि उनकी पार्टी क्या लगाती है क्योंकि उन्होंने तो महात्मा गांदी के सत्य और अहिंसा की भी बात कर दी कि हमारा सत्य जो है ये तो और अहिंसा मेरा धर्म है यही बताया नहीं न कि सत्य मेरा साध्य है और अहिंसा जो है मेरा लक्ष है तो अब इसका अर्थ वो जानते हैं महात्मा गांधी का नाम लेते हैं ओम शांती का नाम लेते हैं आपके ऐसे बिरोधी पैदा अगर हो जाते हैं, जो आपकी संसत सदस्ता तक को खत्म करवाने में सफाल होती हैं न्याई पालिका के दौरा, अगर आपको ऐसा लगता है तो अपने में सुधार करने क्या वशकता होती है ना। देखिए सामानने विवहार का विशा ये होता है कि अगर हमारे सामने विपरीत और कठिन इस्थिती पैदा होती है या हम जो उम्मीद करते हैं उसके बिलकुल उलट हमारे परतिकूल इस्थिती चली जाती है तो व्यक्ति थोड़ा स्थाहर के सोचता है कि कहां गलतियां वार के नित्रित वाली जो वर्तमान कॉंग्रेस है और इनके जो नितिकार है ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये जहां संजम की जरूरत है जहां संजत की जरूरत है जहां आत्म संतूलन की जरूरत है वहां उताबलापन हो वहां उत्तेजना वहां उग्ड़ता जहां के विन उससे कोट का फैसला बदल जाएगा यह फैसला सरकार का तो होता नहीं है सुप्रिम कोट का जो 11 जुलाई 2013 का जो भर्डिक्ट है जो उसमें फैसला है उसमें असपस्ट लिखा हुआ है कि फैसला आने के साथ ही असपस्ट है फैसला आने के साथ ही संसत बिधान सभा बिधान परिशात की सदस्यता उस व्यक्ति की खत मानी जाएगी उसमें सेकेंड का देर नहीं लगाना है ये कॉंग्रेस के जो पहले मंतरी थे विधी मंतरी असुनी कुमार ने काल कहा भी कि इसमें तो कोई कुछ नहीं कर सकता है क्योंकि वो कोट का फैसला है उन्होंने कहा कि कोट के पैसले से हम लोग साहमत नहीं थे क्योंकि व्यक्ति को एक अपील का अधिकार मिलना चेहाँ नहीं कि कोई निचले नियाले नहीं अगर किसी को सजा दे दिया हो और उसकी तुरत सदस्ता को हो जाए HU खत्म हो जाए उसको अपील का भी अधिकार न मिले तो बोलें यही एक अलग प्रस्न है लेकिन अगर फैसला आ गया है दो साल या उससे अधिक तो सदस्ता आटोमेटिक चली जाती है यह लोग सबाज जिस भी सदन के वो सदस्य होते हैं उस सदन की जिम्मेवारी होती है कोट के आदेश का पालन करना अगर वो पालन नहीं करते है तो वो जिम्मेवारी का पालन नहीं हुआ वो कोट की आउमानना होगी यह उल्टी बात हो रही है कि किसी ने फलाने ने देरी कर दिया बीजेपी के विधायक था उसको सजा हो गई सजा हो गई इसमें दो महीने बाद हुआ वो गलत हुआ वो पहले होना चाहिए था लेक अब उसका बिरोधी हो तो तुरत चला जाता लेकर विधानसाबाद ध्यक्स के पास यूपी में भी हो जाता तो इसे लिए मैं कहा रहा हूं कि यह ऐसे रन्निती है जिसमें केवल विनास है माने इस पर्थम परिवार के राज्यितिक परभुत्यों का विनास है कॉंग्रेस उन्हें आपस में ही लरके अपने को खतम किया तो यह अभी कॉंग्रेस जो है उपर से जरूर दीख रहा है कि सब राहूल गांधी के पक्ष में एक मत है लेकिन देश के सामने एक प्रस्ट में रखता हूं कि जो कॉंग्रेस पार्टी के वकील रात में याकूब मेमन के लि क्यों नहीं किया कि यह सदस्ता कंसिल हो इसमें सदस्ता जाने का खतरा है इसको आपात कालिन सुनवाई की जाए क्योंकि तक यह राहूल गांधी की सदस्ता जाने से मुझे ब्यक्तिकत रूप से दुख है क्योंकि मतलब सदस्ता नहीं जानी चाहिए आप अंदर रह के रह पहले बार उंहोंने जो आफिक दिया उसमें के लिए यह नहीं कीट करने है तोेके आपको कौरने करनी परक्षाली करने कदेंगी quality. कि अज एक Staat करें ole और हमी और हमी कदेया ङाएं और आ यही को को ़ूजोerd है, अठीक है, इसे मोगता हमने कें कि आपको अगर कम सजा देंगे तो इसका संदेश गलत जाएगा क्योंकि आपको पहले ही सुसर्वत्चनियाले आपको वार्ण कर चुका था चेताबनी दे चुका था कि आप सतर्क रही आप सतर्क नहीं हुए हैं तो इसलिए मैं कहा रहा हूं कि इस समय जो कुछ यह उतर रह हैं यह बाहन लिए मैं अगर कहूंगा कि सारे मोधी का सरनेम चोड ही कोई हो नरेंदर मोधी निरो मोधी विजय मालिया ललित मोधी और नरेंदर मोधी का भी नाम लेते हैं उसमें वह लास्ट में तो किसी को तो अखरेगा न अब एक मुकदमा इनका हो गया दो मुकदमा तो और है उसमें भी जमानत पर एक राची में एक पटना में है आरेसेस के बारे में इन्होंने असम में बोल दिया था कि हम एक सीविर में जा रहा है थे हमको रोक दिया गया अब वहां किसी कार करता है क्योंकि सामानिता आरेसेस और संग जो है कोई कुछ कहता है तो उसमे इन पर एक मामला चल रहा है कि ने कह था कि आरे शसेस ने गांधी जी की हत्या करवाई वहां एक ऐक कारकर्ता ने जो है वहां मुकदमा कर दिया हाला कि संग मुकदमे से सहमत नहीं थी लेकिन अब कारकर्ता की भावना है कि जिस बेंगा सुप्रीम कोड गा है खाला आ अब र रिष्टी रखता हूं इसलिए मेरे ध्यान में तो मैं वही कह रहा हूं कि उसके बाद तो जुबान सुधरनी चाहिए ना लेकिन जुबान सुधरने के लिए त्यार नहीं करें राहूल जी ने बिल्कुल ठीक किया राहूल जी तो बीर पूरूस है राहूल जी तो लेकि दो चीज़ें एक तो जब इनकी सदस्ता रद की गई उससे पहले 4000 किलोमेटर की जो लगवा यात्रा की गई भारत जोड़ यात्रा और उसके बाद में कहीं लगता है कि इस एक जटके से प्रधान मंत्री बनने का सपना राहूल गांदी का चकना शूरू हूँ गया इस समय स्वायम के लिए परधान मंत्री का दावा करें देष का कोई भीपक्षी नेता इस समय आगे आकर के भीपक्षी गठवंदन को नरेंद्र मोधी के खिलाप लीड करने कе लिए बनाने के लिए त्यार है लेकिन हम उसके लीडर बने इसके लिए देश में कोई खड़ा होके नहीं आ रहा है कि मैं विपक्षी गटवंदन का नेता बनने के लिए त्यार हूँ आओ मेरे साथ तो जब कोई उसके लिए त्यार ने अब राहुल गांधी जिसके आप हालत देख लिजे बतलव आप एक विपक्ष के नेता का पद पाने की स्थिती जिसकी लोग सभा में नहीं है दो चुनाओं में 17% के आसपास जिसका बोर्ट सिमट गया है जिस पार्टी का जनाधार बरह पाने की कोई संभावना नहीं है यहां तक की छेत्रिये पार्टिया जहां बीजेपी है वहां तो थोड़ी है कांग्रेस लेकिन जहां बीजेपी नहीं हो तो कांग्रेस है नहीं ने छेत्रिये पार्टिया इसको खा गई पस्ची मंगाल में किसने कांग्रेस को खतम किया त लेकिन वो नहीं था, सब को मालूम है कि इसमें एक लाइन वो सौरी बोल दिये होते हैं, तो ये नौबत नहीं या, इतना ही तो बोलना है, एक लाइन कोट ने कहा था कि आप इसमें सोरी बोल के छमा मांग के इससे अलग हो जाइए, नहीं माने, नहीं बोलेंगे, हमने गलत नहीं किया है हम तो बरश्टाचार के खिलाब बोल रहे हैं तो कोट नहीं माला कि यह बात आपकी बरश्टाचार का तो इसमें कोई क्या कर सकता है अगर यह काते हैं कि भारती जनता पाटी इस चाहेगी कि राहुल गांधी की सदस्ता चली जा मुझे नहीं लगता कोई भी च जी पर आए दिन टिपड़ी करते हैं तो क्या उसी टिपड़ी का पढ़ा में आपने कहा कि सम्विधान के तहर्जब उनकी सदस्ता गई है या उनको सजा बुली है तो बारवा ठीकरा मोधी पर क्यों फोड़ ला तो इस समय और दूसरे क्या चारा है यह तो जो आपने वा तो संसद में मेरा माइक बंद कर दिया जाता है तो यह एक जो डराबनी स्थिती भारत की पैदा कर दिया ही लोगों ने उसी लाइन पर आगे बढ़ रहे हैं मैं अगर कॉंग्रेस का नेता होता ही समय इस स्टेटेजी क्या कहती है इस्टेजी यह कहती है कि आप दोनों और रूप से बतलब इतनी उदान्डता और इतनी उगरता आक्रामकता और मूर्खता किसी बढ़े नेता का लक्षन नहीं हो सकता है इस समय कांग्रेस की रननिती यह होनी चाहिए थी कि ठीक है राहूल गांधी नियाले को उसमें अगर गल्ती लगी है नियाले ने अपने उसा परचार के खिलाब सब जाड़ी रहेगी लेकिन जहां तक नियाले का सम्मान है नियाले जो कहेगा वैसा हम करेंगे और अराम से जो है अगले अपील आगे दिस्टिक जच के कोट में जाना है और हाई कोट अभी हाई कोट में नहीं है वो तो जा सुप्रेम कोट भी सकते थे अगर एक-एक खिरी आगे बनेंगे तो आप अगले कोट में जाते हैं आप बोलते कि हम वहां नहीं कर सके हैं हम कोट से माफी मांगते हैं हमसे नरेंद्र मोदी का हम नाम ले कोट ने उसमें कहा है कि आप केवल नरेंद्र मोदी नीरव मोदी सब का ही नाम ले सकते थे आप आपने जान बुझकर मोधी सरनेम का उपाधी का प्रयोग किया अगर आपके वल नरेंद्र मोधी, नीरो मोधी, अनी लंबानी, मेहुल चौकसी इस सब का नाम लेते तो आपको सजा नहीं मिलती कोट ने भी कहा है तो उस पर तो बरकरार आ सकते थे, गर इतनी समझ नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता है कॉंग्रेस पर्थम परिवार को खत्म जिस पर दारो मदार है उसको खत्म करने पर अपने आप तुली है और पार्टी को भी खत्म करने पर तुली है। उसका अनुबाद करने में समय लगता। यह ऐसा कर रहे हैं कि हम अपने को पीरित बना के राहूल गांदी को पेस करें। नीचे नियाले का फैसला है जुडिसेल मेश्टेट का फैसला है तो अब सत्र नियाले में जाएगा। तो शत्र नियाले में डिस्टिक जाज यह जिसको चाहेंगे या स्वम देखेंगे वहाँ जाएगा मामला तो यह प्रोपर भी में ऐसा ही लरेंगे यह। इसको यह आगे ले जाने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन यह रन्निती बिल्कुल गलत है। देखिए कहा गया है कि मूर्ख उस सूखी लकडी के समान है, मूर्ख की प्रिभासा दी गई है, कि मूर्ख उस सूखी लकडी के समान है, जिसमें कितना भी आप पानी डालो, उसमें रसायन डालो, उरबरक डालो, उसमें कोई फूल पत्ती नहीं लग सकती है। वो टूट जाएगा सूखी लकडी अब लगा दो लेकिन जूक नहीं सकता है वो वो कट जाएगा जल सकता है लेकिन जूक नहीं सकता है ये किसी ये किसी धिमान मनुष का लक्षन ये ये सूखी लकडी का नहीं हो सकता है जैसे ये कैमरा है इसको आप यहां से मोरेंगे जब तक इसमें नट नहीं दिया रहेगा, यह नहीं मूर सकता है, आपके माइक में भी यह तोड़ सकते हैं, तो यह सब यंत्र है, इसको बनाया कि हम मनुष यंत्र नहीं नहीं है, इस समय तो वह है इस्थिती थी, कि आप जो है, जैसे हनमान जी को लंका पहुचना था, सूरसा न मैं बहुत बलवान हूँ, मेरा काम तो लंका पहुचना है, तो उन्होंने अपने को छोटा सा बच्चा बना लिया, और उसके आक ही हुई थी, उसके मुह में घुस गया, कि लो माता मैं तुम्हारा तो पान बन गया, और तुम्हारा भी काम हो गया, और हमको जाने दो घु अखील होते हुए भी कल सुप्रीम कोट नहीं गय थी, यह जा सकते थे, कि यह इस्थिती बन गया, इस संसर सदस्ता जा सकती है, इसलिए हमको इस्टे दे दिये, अगर सुप्रीम कोट फैसले पर इस्टे दे देता, तो फिर तो सदस्ता नहीं जाती, इस्टे नहीं देता, अभी भी संभावना है, अभी भी अगर कोट आगे फैसले परिस्टे दे, फैसला परिस्टे, केवल अगर अपील है, सुनवाई है, जमानत है, उससे फैसला ने, अगर उपानता है कि कोट के फैसले पर अस्थगनादेश मिल जाता है, तो फिर उनकी सदस्ता के लिए अपील क कि जा सकती है और जब तक चुनाओं की घोसना नहीं होगी सदस्ता उनकी बहाल हो सकती है दूसरा अगर अगला कोट मान लेता है कि नहीं उनको दो साल की सजा नहीं है एक साल की होगी छे महीने के होगी या उनकी सजा को रद कर देता है तब भी सदस्ता अपने आप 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 का नहीं अपना रही है कि हम अपील नहीं करें गे तो यह समझने की बात है कि आपकी रननिती क्या है तो इस नहीं है सहमत नहीं होता हूं क्योंकि का भी मानना ना है कि प्रियंका बाड़रा में राहूल भी छमता नहीं है उन्होंने जो अभी तक भाषन दिया है मैं व्यक्तिगत उनका सम्मान करता हूं एक सिविलाइज्ड महिला राजनिती में आई है तो उसका सम्मान होना चाहिए मुझे उसमें कोई कठी दिकत नहीं होती है लेकिन अभी तक जो प्रियंका बार्डरा का जो भाषन है जो उनकी है चाहिए उपि में काम करनातिक जा रहे हैं गुजरात में की सीटे गटा के नास कर ये जनता पार्टी अकेले है, वहां कॉंग्रेस ताकतवर है अभी भी, जहां तीसरी पार्टी जाती है, वहां से कॉंग्रेस खत्म हो जाती है, उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस का बोट कौन खाया होगा ज्यादा, कुछ बोट तो BJP के पास गए, लेकिन जो मुस्लिम तो इसलिए कॉंग्रेस को यह समझ नहीं है तो उसी रननीती से चलने बिपक्ष कोई समय इतना ही है इसे बिपक्ष को राहुल गांधी से कोई मुहबबत हो गया नहीं है राहुल गांधी को विपक्ष नेता बने ही बनाने जा रहा है इससे यह है कि नरेंद्र मोधी के विरूद चुकि आएसे कोई मुध्य पर नहीं उतर पारें तो इसमें एक जूट हो करके उतर सकते हैं क्योंकि आगे CBI ED है देखिए 14 पार्टिया गई है CBI ED को लेकर उसका भी पार्टिय जिसके नित्रित में इस देश के उन संस्थाओं की आधार बनिया उन संस्था निर्मित में चाहे निया पालिका हो कारपालिका हो उसमें उस पार्टिय के नित्रित देने वाले पर्थम परिवार के किसी व्यक्ति को अपनी जुबान के कारण अभी इसमें कोई यह नहीं कि उन्होंने किसी को गोली मार दी है या कोई किसी के साथ बलातकार कर दिया है या कोई भरस्टा चारका है जुबान के कारण कि हम अपनी बचन की हम बोलने किसी मर्यादा का पालन नहीं कर सके उसके कारण सजा मिली है और उसके कारण उस सदस्था गई है तो इसका म पुली पर अपने नियंत्र कहा जाता है कि राजनिती में सोच समझ कर संजत हो के बोलना सबसे पहली आवसकता वही होती है लोकतंत्र की मर्यादा बनाए रखने के लिए अगर वहां हमारी राजनिती अब इस्थिर नहीं है सजा मिल रही है तो एक भयावपड़ी स्थिती है पूरे देश को सोचना पड़ेगा कि इस स्थिती से हम कैसे बाहर निकलें और राजनिती परतियस परधा का तो कारण हो नेताओं और दलों के बीच लेकिन राजनिती नफरत घिरना और दुस्मनी में न बदले जिससे कि हम हमारे अपने इतना गुसा और क्रोध किसी के बा क्षम हो एतना पर को फस्यां जू एलोगे जालन स्थिती करा के बाहर थे जिते हैं है